Guys, this is Yash and welcome to funny GK trick. तो आज हम लोग पढ़ रहे हैं सुर वंश के बारे में, जिसमें बेसिकली सबसे ज़्यादा ध्यान देंगे हम लोग शेरशाह सूरी के बारे में। तो लास्ट वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि जो हुमायूं है, हुमायूं का दो बार शासन आता है, पहला 1530 से लेके 1540 तक और दूसरा जो होता है 1555 से लेके 1556 तक चलता है। लेकिन हम लोग देखते हैं कि जो हुमायूं का शासनकाल है वो पहली बार में 1540 तक ही चल पाता है, क्योंकि उसका जो कॉम्पिटिटर, उसका जो दुश्मन होता है वो होता है शेरशाह सूरी, जो कि उसे कन्नौज और चौसा के युद्ध में हराकर हुमायूं की अच्छी खासी वाट लगा देता है। और हुमायूं फिर चूहे की तरह इधर से उधर या अलग-अलग बिल में जो है घूमता रहता है। और फिर जो शेरशाह सूरी है यही हमारे इंडिया का अगला शासक बनता है। तो चलिए अब बात करते हैं हम लोग शेरशाह सूरी के बारे में। शेरशाह सूरी भारत में द्वितीय अफगान वंश का संस्थापक था। शेरशाह ने जो कार्य किए उसके आधार पर न केवल इसे साम्राज्य निर्माता बल्कि इसे अकबर का अग्रणी कहा जाता है। और इसका जो बचपन का नाम था वो फरीद था। फरीद नाम याद रखना, क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि शेरशाह सूरी के बचपन का नाम क्या था, फरीद था। और इसका जन्म जो है वो 1472 में बजबारा और नरनौल में हुआ था। और इसके पिता का नाम था हसन। गाइस, इनके पिता की मृत्यु के बाद जो है अगला शासक ऑब्वियसली यही बनेगा। चौदह सौ चौरानवे में सिकंदर लोदी ने जमाल खां को जौनपुर के फौजदार पद, फौजदार के पद पर नियुक्त किया था। ये सिकंदर लोदी वही है जो लोदी वंश पहले था उस टाइम में, जब आ, आ, बाबर ने आक्रमण नहीं किया था उससे पहले जो है लोदी वंश यहाँ पर था। तो इब्राहिम लोदी के पहले जो शासक थे उनको सिकंदर, उसमें था एक सिकंदर लोदी। तो वहाँ पर जो है जमाल खां को जो है जौनपुर का फौजदार नियुक्त किया था। तो ये जो फरीद है यानी कि जो शेरशाह सूरी है, ये चौदह सौ चौरानवे में अपने पिता से नाराज होकर जौनपुर आया और यहाँ पर ही उसने जो है शिक्षा प्राप्त करी। ये जो फरीद है इसने एक शेर को तलवार के एक ही बार में जो है मार दिया था। इसी की बहादुरी से प्रसन्न होकर जो उस टाइम बिहार के अफगान शासक थे वो थे मोहम्मद बहार खां लोहानी। लोहानी ने इसे शेर खां की उपाधि धारण करी थी। तो अब जो है ये फरीद जो है, फरीद का नाम शेर खां हो गया था। तो शेरशाह सूरी को सबसे पहले बचपन का नाम क्या था, फरीद, और अब इसका नाम क्या हो गया, शेर खां हो गया था। फिर लोहानी सरदारों के षड्यंत्र के कारण इसे बिहार छोड़ना पड़ा और ये बाबर की सेना में शामिल हो गया। और इसने चंदेरी के युद्ध में, जो कि हम लोगों ने देखा था बाबर वाली वीडियो में, मेदिनी राय और बाबर के बीच में हुआ था, तो उस युद्ध में ये बाबर के साइड से लड़ रहा था। ओके, तो एक साइड चूंकि ये तो मुगलों के साथ ही था और उन्हीं के साथ मिलकर जो है युद्ध लड़ रहा था, लेकिन मुगलों को भी क्या मालूम था कि एक दिन सबसे बड़ा दुश्मन यही बनकर आएगा सामने। तो फिर पंद्रह सौ उनचालीस में चौसा का युद्ध होता है और हुमायूं की अच्छी खासी वाट लगा देता है, हम लोग देखते हैं। और उसके बाद जो है ये शेरशाह की उपाधि धारण करता है। तो देखो हम लोगों ने सबसे पहले बचपन का नाम क्या देखा, बचपन में इसका नाम था फरीद। फरीद के बाद जो है ये शेर को मार देता है तो शेर खां की उपाधि धारण हो गई। फिर उसके बाद चौसा के युद्ध के बाद ये जो है शेरशाह सूरी बन जाता है।
देन इसके बाद शेरशाह सुल्तान बनने से पहले पंद्रह सौ उनतीस में जो है बंगाल के शासक जो नुसरत शाह थे उनको पराजित करता है और हजरत आला की उपाधि धारण करता है। और फिर जब हम लोग देखते हैं 1540 में जब कन्नौज का युद्ध होता है और उसमें हुमायूं को जो है पूरी तरह से अब जो है वो पराजित कर देता है और फिर सुल्तान की उपाधि धारण करता है। तो ये जो है उपाधि ध्यान रखना, ये एक ही बंदे की है। सबसे पहले बचपन का नाम था फरीद, फिर शेर को मारा तो शेर खां बन गया। फिर उसके बाद जो है ये जो आ, सुल्तान थे बंगाल के जो शासक थे नुसरत शाह, उनको पराजित करके उसने कौन सी उपाधि धारण करी, हजरत आला। फिर उसके बाद चौसा का युद्ध होता है, चौसा के युद्ध में जो है वो शेरशाह की उपाधि धारण करता है, शेरशाह सूरी की। और फिर कन्नौज का युद्ध में जो हुमायूं से जीतता है उसके बाद फिर वो सुल्तान की उपाधि धारण करता है। तो ये देखिए कितनी सारी उपा-, उपाधि जो है ये सीक्वेंस में आप ध्यान रखना, ये किस बंदे की है, ये शेरशाह सूरी की है, याद रहेगा, इतना में कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। इसके बाद जो है उसके अभियान शुरू होते हैं, युद्ध शुरू होते हैं, संघर्ष शुरू होता है। सबसे पहले होता है बंगाल का विद्रोह। तो 1541 में बंगाल के गवर्नर खिज्र खां ने 1541 में जो है विद्रोह कर दिया था। इसने जो है अब बंगाल को जो है 19 सरकारों में बांट दिया था और प्रत्येक सरकार में एक सिकदार ए सिकदरान की नियुक्ति की गई थी, जो कि सुल्तान के सीधे संपर्क में या नियंत्रण में हुआ करते थे। तो देखिए ये ऑफिसर या मंत्री हुआ करते थे जो कि उस एरिया को संभाला करते थे। तो सेंट्रल लेवल पे तो देखो ये हुआ करता था, अब दूर दूर इलाका है तो वहाँ पे भी तो मेन मिनिस्टर होना चाहिए जो कि इसको रिपोर्ट करें। तो जैसे कि हमारे जो सीएम होते हैं, सीएम जो है उस राज्य को संभालते हैं, उसी टाइम में ये भी जो है अलग अलग मंत्रियों को जो है बांट देता था, उसी को ही सिकदार ए सिकदरान कहा जाता था, ठीक है। इसके बाद मालवा की विजय होती है। इस समय जो है मल्लू खां यानी कि जो कादिर शाह था वो यहाँ का शासक था। इसने अपनी राजधानी उज्जैनी में शेरशाह का स्वागत किया था और मालवा राज्य जो है उसने शेरशाह को सीधे सीधे सौंप दिया, बहुत ही आसानी से सौंप दिया, मतलब कि हार गया था, खुद लड़ने की हिम्मत ही नहीं थी। इसके बाद होता है रायसेन की विजय। तो रायसेन के विजय जो है उस टाइम जो राजा थे, राजा पूरनमल चौहान था। शेरशाह ने रायसेन के दुर्ग को चालाकी और धोखे से विजित किया और जो कि इसके जीवन का कलंक था। अब देखिए क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि शेरशाह सूरी के जीवन का कलंक कौन सा युद्ध था या कौन सी विजय थी, वो थी रायसेन की विजय। इसके बाद आती है मारवाड़ की विजय। तो यहाँ का शासक मालदेव था। ये राजपूतों के शौर्य से इतना प्रभावित हुआ कि इसने कहा कि मुट्ठी भर बाजरे के लिए मैं हिंदुस्तान को प्रायः खो ही चुका था। मतलब कि इतना प्रभावित हुआ था कि वो एक जो है बाजरा जो है मुट्ठी भर बाजरे के लिए अपने पूरा राजस्थान मतलब पूरा भारत जो है वो खोने जा रहा था। मतलब कि इतना शौर्य था उनके जो राजपूत शासक थे।
इसके बाद आता है कालिंजर का अभियान, जो कि 1544 में होता है। यहाँ का जो शासक थे वो कीर्ति सिंह थे। कालिंजर पर घेरा लगभग जो है सात महीने तक पड़ा रहा और जब किले में विजित नहीं कर सका तो शेरशाह ने जो है पंद्रह पंद्रह सौ पैंतालीस में जो है किले की दीवार पर गोला बारूद से उड़ाने की जो है आज्ञा दे दी। अब उड़ा तो दिया, लेकिन क्या हुआ कि ये जो गोला बारूद था उसमें जो युद्ध सामग्री थी उसमें अचानक से आग लग गई और ये भी पास में खड़ा हुआ था, तो भाई साहब इसका भी बॉम्ब ब्लास्ट हो गया साथ में, तो ये गंभीर रूप से घायल हुआ और इसकी जो है मृत्यु हो गई। लेकिन मरने से पहले इसको ये पता चल गया था कि जो सामने जिस पे युद्ध कर रहा है उसको इसने जीत लिया है, तो भाई साहब मरने से पहले जीतते हुए जो है ये मरा, तो इसको जो है समाचार प्राप्त हुआ, तो इस, इस तरह से जो है इसकी मृत्यु हो गई थी। अब बात करते हैं भू राजस्व व्यवस्था के बारे में। लैंड रेवेन्यू सिस्टम कैसा था, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी सुनना। देखिए सर्वप्रथम शेरशाह ने गज ए सिकंदरी के माध्यम से सबसे पहले जो है भूमि की एक नाप करवाई। भूमि की नाप करवाने के बाद जो कृषि योग्य भूमि थी उसको तीन श्रेणियों में, तीन सीरीज में जो है डिवाइड किया, उत्तम श्रेणी, मध्यम श्रेणी और निम्न श्रेणी। देखिए इन तीनों श्रेणियों की उपज का निकाल कर जितना उनकी उपज है, उनकी यील्ड है, इंग्लिश में यील्ड बोलते हैं, पैदावार बोलते हैं, उसके आधार पर जो है एक तिहाई भाग जो है रेवेन्यू के रूप में सरकार को दिया जाएगा। एक तिहाई भाग रेवेन्यू के रूप में सरकार को दिया जाएगा। इसी तरह से क्वेश्चन पूछा जाएगा शेरशाह सूरी के टाइम जो है एग्रीकल्चरल लैंड का कितना भाग जो है सरकार लेती थी, तो वो एक तिहाई भाग लेती थी, ठीक है। और ये जो व्यवस्था है पूरी एक तिहाई भाग वाली, इसको जाब्ती प्रणाली के नाम से जाना जाता है। तो गाइस पूछा जाएगा आपसे एग्जाम में क्वेश्चन कि जाब्ती प्रणाली किसके समय थी और किसने शुरू करवाई थी। जाब्ती प्रणाली जो थी वो शेरशाह सूरी ने शुरू करवाई थी, ठीक है, तो ध्यान रखना है। इसके बाद शेरशाह द्वारा जो है और कर भी लगाए गए, वो था पहला था खिराज कर, जो कि भूमि पे लगाया जाता था, एक तिहाई भाग जो है देना पड़ता था। फिर जरीबाना, जो कि भूमि की नाप के लिए उपज का जो है ढाई परसेंट दिया जाता था। इसके बाद जो है महासिलाना, जो कि राजस्व अधिकारियों की उपज का पाँच परसेंट होता था, ठीक है। तो ये जो नाम बस याद रखना, ये पूछा जाएगा कि किसके शासनकाल से संबंधित है, आपको बस आ, आंसर आ जाएगा, ठीक है, ध्यान रखना। इसके बाद जो है शेरशाह सूरी ने जो है एक सड़क बनाई थी जिसे कहा जाता है सड़क आजाम। ये सड़क जो है बंगाल के सोनार गांव से लेकर पंजाब के अटक तक जाती है। इसी को ही आज के टाइम में जो है जीटी रोड कहा जाता है, ग्रैंड ट्रंक रोड कहा जाता है। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो ग्रैंड ट्रंक रोड है ये कहाँ से कहाँ तक है, तो आपको बताना है कि कोलकाता से अमृतसर तक है, दिल्ली से भी है, अटारी से भी है, यहाँ तक होते हुए जाती है। लेकिन वर्तमान समय में अगर हम लोग देखें, आपने नेशनल हाईवे वन देखा होगा, नेशनल हाईवे वन जो है वो हमारे दिल्ली से अटारी तक है, पंजाब में अटारी है वहाँ तक है। और नेशनल हाईवे टू जो है वो दिल्ली से कलकत्ता तक है। तो ये भी आप ध्यान रखना, जो जीटी रोड है, जीटी रोड में हमारे दो नेशनल हाईवे हैं, national highway one, national highway two, ध्यान रखना, ठीक है। तो ये जो है ये सड़क कितनी लंबी है, ये पंद्रह सौ मील लंबी है।
इसके बाद इसके द्वारा कुछ सिक्के भी चलाए गए। देखिए शेरशाह सूरी ने अपने सिक्के पर फारसी भाषा के साथ साथ देवनागरी भी जो है लिखवाई थी, ठीक है। तो ये आपसे पूछा जा सकता है कि वो कौन सा शासक था जिसने अपने सिक्कों में फारसी भाषा के साथ साथ देवनागरी भाषा में भी सिक्के बनवाए थे, तो वो था शेरशाह सूरी। देखिए रुपया जो कि चांदी का सिक्का हुआ करता था, ये रुपया का जो प्रचलन है ना, ये सर्वप्रथम शेरशाह ने किया था। जैसे कि आज के टाइम में जो हमारी करेंसी है, हमारी जो मनी यूज़ करते हैं वो रुपए के रूप में यूज़ करते हैं। अलग अलग कंट्री के जो पैसे हैं उसको अलग अलग, कहीं यूराल होता है, कहीं यूरो होता है, हमारे यहाँ पे क्या होता है, रुपया होता है। तो वो रुपया की शुरुआत सबसे टाइम किसने करी थी, शेरशाह सूरी ने करी थी। इसके बाद अशरफ जो कि सोने के सिक्का हुआ करते थे, दाम जो कि तांबे के सिक्के हुआ करते थे, तो ये भी ध्यान रखना है, ठीक है। दाम जैसे उस टाइम जो है ये सिक्के हैं ना, सोने के सिक्के, इनको बोला जाता था आपके पास कितने दाम है, एक दाम है, दो दाम है, तीन दाम है, अशरफ एक अशरफी, दो अशरफी, ये नाम सुने होंगे ना आपने ऐसे, तो ये हुआ करता था उस टाइम। इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको ध्यान रखना है जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। देखिए इसका जो मकबरा ये आपको जो है सासाराम बिहार में देखने को मिलेगा। ये जो झील है, झील के बीच में जो है ये इसका मकबरा स्थित है। इसके बाद कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट है। रोहतासगढ़ किला या किला ए कुहना दिल्ली नामक जो मस्जिद है उसका निर्माण शेरशाह ने ही करवाया था। शेरशाह का उत्तराधिकारी उसका पुत्र इस्लाम शाह था। शेरशाह ने भूमि की माप के लिए बत्तीस अंक वाला जो है सिकंदरी गज एवं सन सन की डिंडी का प्रयोग करवाया था। बस नाम याद रखो, बहुत डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। शेरशाह ने रोहतासगढ़ के जो दुर्ग एवं कन्नौज के स्थान पर शेर शेरसुर नामक जो है नगर बसाया था। इसके बाद जो कबूलियत एवं पट्टा प्रथा की शुरुआत किसने करी थी? शेरशाह सूरी ने करी थी। ध्यान रखना, कबूलियत और पट्टा प्रथा की शुरुआत किसने करी थी? शेरशाह सूरी ने करी थी। शेरशाह ने 1541 में पाटलिपुत्र को पटना नाम से पुनः स्थापित किया था। तो आज के टाइम बिहार की राजधानी जो पटना है वो पहले पाटलिपुत्र हुआ करती थी, लेकिन उसको पटना किसने स्थापित किया पटना नाम से? वो शेरशाह सूरी ने करा था। शेरशाह सूरी की ही देन थी। समझ गए आप लोग? चलो इसके बाद शेरशाह ने जो है जीटी रोड की मरम्मत करवाई थी। मलिक मोहम्मद जायसी वो शेरशाह के समकालीन थे। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि शेरशाह के समकालीन कौन थे? मलिक मोहम्मद जायसी थे। डाक प्रथा का प्रचलन शेरशाह के द्वारा ही किया गया था। ध्यान रखना, डाक प्रथा का प्रचलन किसके द्वारा किया गया था? शेरशाह के द्वारा ही किया गया था। तो आई होप आपको जो है सब अच्छे से समझ में आया होगा। अब मैं आपको कुछ क्वेश्चन दे रहा हूँ जिससे मुझे आइडिया लग सकेगा कि आप लोगों ने कितने अच्छे से जो है इस लेक्चर को देखा है और आप लोग एग्जाम में क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाते हैं। इन क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट करके बताना है गाइस, है ना। मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि मैंने तो ये वीडियो बनाया तो मैं तो अच्छे से सॉल्व कर दूंगा। मुझे ये पता करना है कि आप लोगों ने लेक्चर को अच्छे से देखा है कि नहीं देखा, इसलिए कमेंट करके बताना। पहला है जीटी रोड जोड़ती है, ठीक है, ये बता देना आप लोग आंसर कमेंट करके। इसके बाद वर्ष 1526 में लड़ी गई जो है पानीपत की लड़ाई बाबर में जो है कौन पराजित हुआ था, ये इस लेक्चर से नहीं है लेकिन मैंने फर्स्ट लेक्चर में आपको कवर करवाया था, तो आप इसका आंसर आसानी से दे दोगे। शेरशाह सूरी का मकबरा कहाँ स्थित है ये आपको बताना है।
इसके बाद जाब्ते प्रणाली की किसकी उपज है, तो ईजिली आप बता दोगे। तीनों क्वेश्चन बहुत आसान है, चारों क्वेश्चन जो है आपको कमेंट करके बताने हैं। तो आई होप गाइस आपको जो है वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो दोस्तों या शेयर करने का आइडिया बुरा नहीं है। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस करना मत भूलना, वरना आपको जो है हमारी याद नहीं आ पाएगी। इसी तरह की वीडियो मैं आपके लिए लाते रहता हूँ। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत।